दोस्तों आपने साइद एक छोट इसे गुड़ल के प्लांट में इतनी सारी कलियां और फूल एक साथी देखे होंगे जिसे मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ सारे और्गनी फटलाजर का ये दम है तो नमस्कार दोस्तों मैं अपको स्वागत दोग में काली मेरे बेटा मेरे सांथ ही वह गया और ब्या ओर साइद लगें तो मैंने सुचा क्यों ना मैं खुदी वीडियो बना लूँ तो देखिए कापी फ्लावरिंग इसमें हो गई और इतने बड्स बनी भी है कुछ दिन पहले हमारे यहां बारिश हुई ना कापी उसमें बहुत सारे फूल गिर जाते हैं कुछ गल जाते हैं प्लांट में लगें मैं कुद हैरान हो गई इतनी फ्लावरिंग मांगे और बहुत छोटा सा पॉर्ट है तो चलिए अब मैं आपको दिखाते ही जो पॉर्ट में मेरे प्लांट है उसमें कैसी फ्लावरिंग हो रही है पॉर्ट में लगा हुआ और देखिए कितना सुन्दर डेबल पैटल है यह कली खिलने को हुँरी इसमें काप यह पहिल की फ्लावरिंग हो रही है और इधर दिखाओ तो आज तो यह सुर्ख लाल इतना सुन्दर शुंदर बने हुई है और यहां देखिए उधर पीमे। बहुत दूर से कतंहीं हुई हूऍत नरसरी में दोब में मार्च अप्रैल के मंथ में कटिंग लगाई थी और देखे इसकी अच्छी ग्रोध साखा होने के बाद अब इसमें फ्लावरिंग आ गई है गुड़ल तो मेरे पास काफी है सिंगल पैटल में है काफी सारी कलियां बनती है यह चोटा वाला पूना बराइटी का है इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है खूब साखाएं भी इसकी बनती है बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग इसमें होती है यहाँ पर देखी बलसम महंदी का प्लांट है ना देखो डबल पैटल में गुलाब से कम नहीं है इसके फ्लावर किते सुन्दर हो रहे जिसे ग यह पूर्पर दिखा है तो दोस्तों आज तो आपका दिल खुस हो गया होगा जिने जो है ना फ्लावर पसंद है नैच्रल अच्छी ब्यूटी जिसको पसंद है फूल अच्छे लगते उनका दिल खुस हो गया होगा इससे ना हमारा है मैं आपको दिखा रही हूं प्लीज आप जिन्हें पसंद ना हो वह लोग न राज ना हो इंधु एंध्क ये लुता हमने कर लेकिशंद कोशी होगी । से वगरा होते नहीं वो भी मरते हैं थो इसलिए पल्asta की पूरी अच्छी तरहumber से गुडाहई करने चाहिए थो चाहिए जोंसे चैजह कांडばいे चिजह हमें कै lawsuits के लिए न तो चलिए कैसे को बनाना है मैं बटाती हूं पर्भाले भाल्टी है इस बाल्टी द भी एक बाल्टी में ले रहा है यह मैं ने ले रखा भर भर्मी कमपोस्ट इस तरी में अगली चीज और ले के यह सीवीड गिन और रहा है सीवीड का यह बहुत ज्यादा से माइक्रो न्यूटेंस होते हैं यह हमारे पौधू की छोटी छोटी पोसकत्त्तों होते हैं देखिए हम एन पीके नाटिजन प्रोटेशन फासपरों से डालते हैं उसके अलावा भी छोटी-छोटी चीज़ा बहुत सारी हमारे प्लांट के लिए चीए हो जाती हैं जो कि इसमें सारे पोसकत्तों बिद्रिमान होते हैं यह टोटली और गनिक है तो इसको हम डाल देते हैं अगली चीज में डालने वाली हूं इसको और पाउर्फुल बनाएगा और किड़े मकॉडू से भी हमारे प्लांट को बचाएगा निमो टोट इस तरीक से डालने हैं अब इसमें सबसे जरूरी चीज क्या है इंपोर्टेंट चीज क्या है कितनी चीजे मिला दी हमने चार चीजे हमने इसमें मिला दी है जो पांचवी और इंपोर्टेंट चीज हमें मिलाने वाली हूं यह गुड जगरी इसको बोलते हैं इसको में मिल बहुत ही बेनी फिसल है हमारे प्लांट के लिए अब तो विंटर सिजन आने वाला विंटर में तो बहुत ही जबरदस्त प्लांट की ग्रोथ के लिए प्रांड हमारे मिट्टी को उपजाओ बनाने के लिए दोस्तों और चीजों को डिकंपोज करने के लिए और हारे बाइरन के मात्रा भर पूर करने लिए वह बहुत है तो इसको करना है अब इसमें हमें 1.0 1.072 आल दियाय हुनक को इससे 1.0 में 2.0 नाल ली ओ पो और 2.0 पानी के भी हो तो इस और रहा है mean और खुदी हमारा जो है धिरी धिरे भीग जाएगा यह देखे ऐसे हिला लेना हैं अभी मैंने खुली बाल्टी में रखना है हमैं इसको इयर टाइट करके रखना है बिलकुल इसमें हवा मलब इयर टाइट करना है हुआ नहीं लगनी है और लेकिन दोस्तों इसमें गेस बने तो पंदरा दिन आपको मिनिमम इस चीज को रखना है हमको ढखना है मैं आज इसको खिले में बना रही हूँ और इसमें देखें इसमें गैस बननी होगी यह देखे अवाज आई ना तो सी ऐसे आवाज आती है वो भी सारा उपर उपर को आता है गिरने का भी डड़ाता लेकिन अब यह डिकंपोज होगी टोटली तो अब यह उतना नहीं उठेगा यह थोड़ी सी इसमें गैस बनी हुई है ठीक है यह देखें यह देखें बस यह बंद करते हैं अगर आप मेरी तरह बोतल मेहीं बनाना चाहेंगे तो आज मैंने इसमें बना कर रखा इस तरह किसे बना यह किसी डिब्बे में ढखकल लगा बड़े और हाडी प्लाoud होते जो बड़े बड़े अनके इसके में इसमिला कर लेती हूं आप छोटे सीजनर प्लांट होंगे दस दिन में किजिए है। उसको उसमें 10 दिन में कीजिए, आपने plant के coating देखे कि कौन सा plant आपका कितना मजबूत है, strong है, कितना चोटा है, कितना बड़ा है, 10 दिन में करिए निटो 15 दिन में डाले, मैं तो अपने plant में 7 देज में apply कर देती हूँ इसको, और apply कैसे करना है, वो मैं आपके साथ बताती भी को दो तो यह मैंने च्छनी लगा ली ऐएक अब यह हिल चुका है अगर बिलल गुल गया है इसका सारा न्यूट्रिसन जो है निकल चुका है तो यह देखे इतना ये पचास है 50 ml में निकालने वाली हूँ 50 ml के करीबी मैं मैं निकालने वाली हूँ ज़ादा आगा तो अई सुझक कम कर लूँगी और यह मैंने ले रख है 2 लिटर का पानी 2 लिटर पानी में यह 50 ml म मिलाने वाली हूँ तो यह देखे 2 लिटर पानी में तो यह 50 ml. मैंने 25 ml करीम मिला दिया है तो इससे हमारे भालांट चलदी मिलता है इसमें जो भी न्यूट्रिसन खुल गे ने वहमारे प्लांट यह प्रइला प्रवाला प्रांट और भी में दो साथ जाने के लिए पूरा थाइज आपको टाल शाथने के लिए पूरा कटाइं करने पार तो यह के तुस्तौ यह देखे इस तरीके से में अपने परवारिंग प्लांट में दे सकती हूँ आज का टॉपिक मैंने गुढ़र लखा है मैं इसलिए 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 गुढ़र बोल लिए है चाहे आप एक जोरा में डालिए गुलाब में डालिए किसी चीज में भी डालिए और आपको वीडियो अच्छे लगी होगी फेटिलाइजर का तरी ट्राइब कीजिए और मिलती हूँ आगे अगली वीडियो में तब तक लिए बाई बाई हैपी गार्डिंग टेक केर हैं अ